कुछ लोग को सर मानी चाहिए कि महरास्टर में लॉकडाउन है करोना है और जिस तरह से वहां की स्थिती है और इस स्थिती के बीच में कुछ सेलिबिर्टी जो अपने आपको बहुत बड़ा सेलिबिर्टी सुपरस्टार समझते हैं आज वो इंटरटेनर जाकर के होली डे ट खुलासा इस विशाय में हर एक तथ्य पे बात करेंगे दोस्तों आप लोग को पता है कि महरास्टर में मुंबई में जिस तरह से स्थिती अभी जितनी डवाडोल है वहां की जो गरीबी ऐसे स्थिती में वहां लॉकडाउन लगना एक अपने आप में एक बहुत ही भैभि करने वाली बात होती है लेकिन इसी बीच में जो पूरे देश भर में पूरे दुनिया भर में लोग जो बरए बरे इंटरेनर को फॉलो करते हैं और आज वो सेलिबीरिटी मीलस बनते हैं बहुत बड़ा इंटरेणर शूपरस्टार मैं आज जो कर आपके थंड़ी वादिय आपको सर्म आनी चाहिए कि आप इस तरह से वैकेसन पर पैसे उरा रहे हो, जहाँ पे कुछ लोग खाने के लिए तरस रहे हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी स्थिती, बुरी परिस्थिती से गुजर रहे हैं। एक वक्त खाते हैं तो कल के लिए सोचते हैं कि आज खाऊंगा तो कल क्या खाऊंगा इस तरह की उनकी अभी जंदगी चल रही है वहाँ की स्थिती वहाँ की परिस्थिती कितनी दैनिये हो चुकी है लेकिन इन सब चीजों में जो सेलिबिर्टी जो अपने आपको मानते हैं बड़े इंटर्टेंवेंट के बालसा मानते हैं जो कींखान मानते हैं और बहुत सारे ऐसे कपुर खांदान के परिवार के बच्चे हैं जो मालदिव जाकर के सोसल मीडिया पे पोस्ट शेर कर रहे हैं वो कौन कौन लोग है मैं बताऊंगा आपको इस पर से नवाजदीग कपूर का फोटो आया था माल्दिव से देन उसके बाद सारा अली खान का भी आता है पिक्स देन उसके बाद रनवीर कपूर और उसके बाद आलिया भट जाती है माल्दिव देन उसके बाद रनवीर सिंग दिपिका पादु कौन जाती है तो इस तरह से लोग जाकर के होली ड अगर आपको मौका मिलेगा तो क्या आप जाएंगे तो उन्हें ने कहा जी नहीं मेरे लिए मालदी मेरा घर है मेरा परिवार है और जो गरीब लोग है उनकी मदद करना ही मेरी एक धर्म है कुछ लोग यह सोसते हैं कि मैं अभी यहाँ पे जितने सारे मुंबई में महरास्ट में लॉकडाउन की वज़ा से जितने सारे लोग फसे हुए हैं कुछ लोग छोड़ छोड़ के अपने घर भाग रहे हैं कुछ आउट आफ इंडिया भाग रहे हैं तो सवाल यहाँ पे यह उठता है कि इन सारे लोग को कैसे महरास्ट से बाहर जाने दिया जा रहा है इस पर से नवाजुतिकिन सिदाव ने साब कहा कि ऐसे लोग को बहुत ही ज़ादा सर्म आनी चाहिए कि इतने सारे लोग आपको जब फॉलो करते हैं तो ऐसी स्टेप जब आप उठाते हैं तो क्या आपकी आत्मा आपको नहीं कहती कि ये चीज़ नहीं करो वो गरीब अग बात है और उन्होंने ये भी कहा कि अगर आपके पास पैसे हैं तो क्रिप्या करके आप घुमें लेकिन पोस्ट शेर ना करें इससे क्या होता है कि आप ये एक मैसेज दे रहे हो कि इस दुनिया में इस देश में कुछ भी होता है में फर्क नहीं पड़ता हमें तो नहीं है लेकिन आप ऐसे चीजों को देखिए कि ऐसे बहुत सारे गरीब लोग हैं जो एक वक्त के खाने के लिए तरस रहें जो सरकों पे भीक मांगते हैं उनके जंदगी जाके देखिए अगर आपके पास ज़्यादा पैसे हैं तो क्रिप्या करके उन सारे लोग को जाकर जो देकिन साब उस चीज़ को उठाते हैं और क्यों उठाते हैं मैं आपको बताता हूँ इसका रीजन है जब कोई भी आउटसाइडर बहुत स्ट्रगल करके उस मुकाम को पाता है और वहां उस मुकाम को पाने के बाद उसे सफलताएं मिलती है तो उसे लगता है कि एक पै पैसे को कमाया है उसके लिए पैसे की इंपोर्टेंस होती है सफलताएं की इंपोर्टेंस होती है सफलताएं पाना बरी बात नहीं है लेकिन उसको बरकरार रख पाना बरी बात है ये सारी चीज़े नवाजुद्दिकियन साहब जानते हैं और इसलिए जब भी करता होगा चाहे हमें नहीं मन करता होगा लेकिन अभी इस देश की क्या स्थिती है क्या हालत है ये आप लोग को भी पता है अभी इस सिच्वेशन में इस परिस्थिती में हर एक इनसान को कॉपरेट करना परेगा अगर हम भी ये सोचें कि चलो इतने दिन से घर में बोर हो र अगर हम और आप मिल करके एक दूसरे को कॉपरेट नहीं करेंगे तो बहुत ही बड़ी मुसीबत में परने वाले हैं लेकिन ये बड़े बड़े इंटर्टेनर लोग इस चीज़ को समझते नहीं है इन्हें तो बस ये लगता है कि भाईया पैसे है हम कहीं भी जा करके घूम स अगर भारत देश में किसी को भी मदद की जरूरत है तो कृपया हमें मैसस करें हमें कुछ भी बाते सेर करें हमसे हम आपकी मदद करेंगे ये बहुत ही हास्यस्पत बात है आप बताईए कि रिया चकवर्ती यहाँ पे अपनी इमेज को सुधारने की कोशिश कर रही है लेक को अगर किसी चीज़ की जरूरत हो तो हम आपकी मदद करेंगे लेकिन आप करेंगी क्या मदद इस दैश में बहुत सारे लोग हैं जो मदद की गुहार मगा रहे हैं तो आप करिए मदद करिए ये मत लिखिए कि मदद की जरूरत है आप ये दिखाईए कि आपने कितने लो दोस्तों आपको बता दे कि उन्होंने ये भी कहा कि मदद छोटी हो या बरी माइने नहीं रखता मदद मदद होती है जितना हो सकता है हम करेंगे और हमारी जितनी कोशिश है हम पूरी उसमें सफलता पाने की कोशिश करेंगे यानि रिया चकवर्ती कहीं न कहीं अपनी इमेज को पुरी तरह से सुधारने और समालने की कोशिश कर रही है लेकिन बीते सालों में जिस तरह से उनके साथ हुआ है और जितना उन्होंने करा है और जिस तरह से सोसल मीडिया पर उनके बारे में चर्चाएं हैं नीज चानल पे जितनी सारी बाते आई हैं हमेंने लगता कि इतना कुछ करने के बाद भी रिया चकवर्ती की इमेज में कोई भी सुधार आएगा क्योंकि उन्होंने अपने पैर पे खुद कुलहरी मारा ऐसी ऐसी राह पे उन्होंने चला जिससे की पुड़े देश बर में रिया चकवर्ती फेमस हो जाती है हलाकि नवाजुदेगिन सिद्धिकी के बाद पे आप लोग की क्या सोच है अगर जितने सारे बरे इंटर्टेनर अगर मालदीव जा रहे हैं तो इस पे आपकी क्या सोच है क्या विचार है अपनी विचार जरूए किजेगा मेरे साथ और रिया चकवर्ती के नया खदम पे आप लोग क्या सोचते हैं इस विचार में अपनी विचार जरूए कमेंट किजेगा अपनी विचार को तो आज के लिए वस इतना ही धन्यवाद